नमस्कार दोस्तों, श्री Digital Gurukul में मैं अनुश्री आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। आज हम लोग current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। सारे ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर देने के लिए आपको मिलेंगे तीन सेकंड का वक्त। इनमें से अगर आपको किसी का उत्तर आता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में बांग्लादेश ने युरेनियम आपूर्ति के लिए किसके साथ समझौता किया है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी रशिया के साथ। तो बांग्लादेश ने अपने 2400 मेगावाट के न्यूक्लियर पावर प्लांट में यूरेनियम की सप्लाई के लिए रशिया के साथ समझौता की है और इस समझौते के अनुसार रशिया इसके पूरे जीवन चक्र यानी लाइफ साइकिल के दौरान इस न्यूक्लियर पावर प्लांट को न्यूक्लियर फ्यूल यानी कि यूरेनियम की सप्लाई करता रहेगा। अगर बात करें बांग्लादेश की तो बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, पीएम है शेख हसीना, प्रेसिडेंट है अब्दुल हमीद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी नवीनतम आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष में कौन सी टीम है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भारत। आपको बता दूं कि आईसीसी ने नई टेस्ट रैंकिंग जारी की है और उसमें टॉप पे है भारत, सेकंड नंबर पे है न्यूजीलैंड और थर्ड नंबर पे है साउथ अफ्रीका की टीम। इसके अलावा आईसीसी टेस्ट बल्लेबाजों की रैंकिंग भी आई है और उसमें टॉप पे है विराट कोहली। टेस्ट ऑलराउंडर की बात करें तो वेस्ट इंडीज की जैनसन होल्डर टॉप पे है और इसमें भारतीय ऑलराउंडर में रविंद्र जडेजा तीसरे स्थान पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में RBI ने रेपो रेट को घटाकर कितना कर दिया है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 5.40%। आपको बता दूं कि RBI की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने रेपो रेट को 35 बेसिक पॉइंट से घटाकर 5.40 कर दी है। ये लगातार चौथी बार है। वहीं रिवर्स रेपो रेट 5.15% कर दी गई है। अगर पूछा जाए रेपो रेट क्या है तो वो रेट है जिस रेट पे Reserve Bank of India short term के लिए बैंक को लोन देती है। अभी नया पॉलिसी रेट आ गया है तो मैं सारे ही पॉलिसी रेट आपको बता देती हूँ। जैसे कि रेपो रेट है 5.40%, रिवर्स रेपो रेट है 5.115%, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट है 5.65%, बैंक रेट है 5.65%।
और अगर बात करें RBI की तो इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को। हेडक्वार्टर है मुंबई में और वर्तमान गवर्नर है शक्तिकांत दास, ये 25वें गवर्नर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस IIT ने बैक्टीरिया का पता लगाने के लिए उपकरण या device बनाई है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि IIT गुवाहाटी। आपको बता दूं कि IIT गुवाहाटी के रिसर्च टीम ने सेल्फ कल्चर और माइक्रोबायोलॉजिकल यानी कि सूक्ष्म जीव विज्ञानी जांच के बिना ही बैक्टीरिया को पता लगाने के लिए एक पोर्टल device बनाई है और इस device से आप मैग्नीग्लिटस जैसे गंभीर बीमारी का भी पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय हथकरघा यानी कि नेशनल Handloom दिवस कब मनाया जाता है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 7 अगस्त को। तो पूरे देश भर में 7 अगस्त को पांचवा राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया। इसे मनाया क्यों जाता है? तो देश में हथकरघा यानी कि Handloom जो बनाते हैं उन लोगों को सम्मानित करने के लिए और भारत में हथकरघा उद्योग को उजागर करने के लिए इसे हर साल मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टोनी मौरीसन का निधन हो गया, ये क्या थी? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि लेखिका थी। आपको बता दूं कि 1993 में साहित्य यानी लिटरेचर का नोबेल प्राइज इनको मिला था। इस तरह से साहित्य में नोबेल प्राइज पाने वाली टोनी मॉरिसन पहले अमेरिकी अफ्रीकी महिला बन गई थी। इसके अलावा 1977 में सॉन्ग ऑफ सोलोमन की रचना के लिए इन्हें national book critics circle award मिला था और 1988 में इनकी विलव्ड नाम की रचना के लिए पुलित्जर प्राइज इन्हें मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन 4000 किलोमीटर साइकिलिंग ट्रांस काउंटीनेंटल रेस जीतने वाली पहली महिला बन गई है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फियोना कोलविंगर। आपको बता दूं कि जर्मन के कैंसर रिसर्चर हैं फियोना कोलविंगर और अभी ये 4000 kilometre साइकिलिंग trans continental race जीतने वाली पहली महिला बन गई है। और ये रेस बुल्गारिया में बर्गा पे शुरू हुई थी और फ्रांस में ब्रश तक चली थी। और इस रेस को जीतने में फियोना को 10 दिन 2 घंटे और 48 मिनट समय लगे। ध्यान रखिएगा, वर्ल्ड साइकिल डे 3 जून को मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बीमा कंपनी ने जीवन अमर टर्म प्लान लॉन्च किया है?
इस प्रश्न की सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एलआईसी ने। आपको बता दूं कि देश की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी है एलआईसी और उसने नया term insurance plan Jeevan Amar plan launch किया है। अगर बात करें एलआईसी की तो इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट सितंबर 1956 को और इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हेडक्वार्टर है मुंबई में। चेयरमैन है एम आर कुमार और एमडी है विपिन आनंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एटीपी वॉशिंगटन ओपन टाइटल जीत लिया है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि निक किर्गियोस ने। आपको बता दूं कि ये ऑस्ट्रेलिया के टेनिस प्लेयर हैं और ये उनका छठवां एटीपी टाइटल है। एटीपी मतलब एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल। ध्यान रखिएगा एटीपी रैंकिंग में टॉप पे टेनिस प्लेयर नोवाक जोकोविच है जो कि सर्बिया से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने दुनिया के सबसे पतले सोने का निर्माण किया? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स। तो इंग्लैंड के यूनिवर्सिटी ऑफ लीड्स के वैज्ञानिकों ने दुनिया के सबसे पतले सोने का निर्माण किया है। ये इतना पतला है कि उसकी मोटाई केवल दो एटम यानी कि दो परमाणु की मोटाई के बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने संयुक्त राष्ट्र के फिलिस्तीन शरणार्थी एजेंसी में कितने का योगदान दिया? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पाँच मिलियन यूएस डॉलर का। तो भारत ने संयुक्त राष्ट्र के फिलिस्तीन शरणार्थी एजेंसी को पाँच मिलियन यूएस डॉलर का योगदान दिया है और इसके साथ साथ संगठन के कार्य के लिए निरंतर फिनेंशियल सपोर्ट देने के लिए भी कहा है। इस राशि को फिलिस्तीन रिफ्यूजी के लिए United Nation Relief and Work Agency को इस राशि सौंपी गई है। ध्यान रखिएगा United Nation Relief and Agency की स्थापना हुई थी 8 दिसंबर 1949 को और इसके हेडक्वार्टर है अमन जॉर्डन में। अब आते हैं आखिरी प्रश्न में, हाल ही में वर्ल्ड चैंपियन एथलीट सनी पियर्सन ने संन्यास की घोषणा कर दी है, ये किस देश से है?
सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऑस्ट्रेलिया। आपको बता दूं कि ये ऑस्ट्रेलिया के एथलीट हैं। ये 2012 में ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था और 100 मीटर बाधा रेस में दो बार ये वर्ल्ड चैंपियन भी रह चुके हैं। अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल की तो ये कैपिटल है कैनबेरा। करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और पीएम है स्कॉट मॉरिसन। ध्यान रखिएगा मोस्ट पॉपुलेटेड सिटी में आता है सिडनी और ग्रेट बैरियर रीफ भी ऑस्ट्रेलिया में है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं जल्दी ही लौटूंगी नए वीडियो के साथ and thanks for watching my video.